एक तांत्रिक ने एक लड़की को करा अपने वश में, और वश में करने के बाद उस लड़की के साथ क्या कुछ नहीं करा, मानो उस लड़की की पूरी जिंदगी बर्बाद कर दी, और ना केवल उस लड़की की लेकिन उसके पूरे परिवार की भी जिंदगी बर्बाद कर दी। ऐसे से कॉन्सेप्ट के साथ इस हफ्ते रिलीज हुई है मूवी shaitaan. इस मूवी shaitaan की मेन लीड में आप लोगों को नजर आने वाले Ajay Devgn, South Indian actress Jyothika, R Madhavan और गुजराती एक्ट्रेस Janki Bodiwala. ये मूवी कैसी है और करते हैं इस मूवी का फुल डिटेल review. जानने के लिए बने रहिए मेरे साथ मेरी वीडियो को एंड तक। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। काला जादू या ब्लैक मैजिक, इसके बारे में तो सब लोग जानते ही होंगे और कई लोग ऐसे भी होंगे जिन्होंने इस चीज़ को डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली एक्सपीरियंस ज़रूर करा होगा। और आजकल तो काफ़ी सारे पॉडकास्ट भी ऐसे हैं जो इस तरह के टॉपिक्स पे बात करते हैं। जिन लोगों ने इस ब्लैक मैजिक को पर्सनली या इनडायरेक्टली एक्सपीरियंस करा है वो लोग जानते होंगे कि ये सारी चीज़ें कितनी खतरनाक होती हैं। कई लोगों का मानना ये भी होता है कि ये ब्लैक मैजिक कुछ नहीं होता, लोगों का वहम होता है। लेकिन वहीं कई लोगों का ये मानना भी होता है कि जहाँ पे पॉजिटिव एनर्जीज हैं वहाँ पे इस तरह की नेगेटिव एनर्जीज भी होती हैं। इसी टॉपिक पे बेस्ड है ये मूवी shaitaan. इस मूवी में आप देखोगे एक बहुत ही प्यारी सी फैमिली को, जिसमें आप देखोगे Ajay Devgn, Jyothika और उनके दो बच्चों को, जिसमें से एक है Janki Bodiwala. इस मूवी में आप देखोगे R Madhavan को एज अ विलन, जो कि ब्लैक मैजिक करके पोजेस करते हैं Janki Bodiwala को।
मेरी बेटी के साथ। What have you done to her? वशीकरण कि आपकी लाडली मेरी कठपुतली है और मैं उसका भगवान।
ये पोजीशन ना केवल जानकी को बल्कि Ajay Devgn की पूरी फैमिली को इफेक्ट करता है। इस ब्लैक मैजिक में क्या क्या होता है और कैसे Ajay Devgn अपनी बेटी और अपनी फैमिली को R Madhavan से बचाते हैं, वो सब जानने के लिए आपको ये मूवी देखनी पड़ेगी, जो कि आपके पास के थिएटर्स पर रिलीज हो चुकी है। ये मूवी shaitaan Gujarati movie Vash के रीमेक है और ऐसा नहीं है कि वश मूवी का केवल कॉन्सेप्ट लिया गया है, पूरी की पूरी मूवी वश को रीमेक करके shaitaan बनाया गया है। केवल दोनों मूवीज का क्लाइमेक्स है जो कि डिफरेंट है। यहाँ तक कि जो मूवी वश थी उसमें जो लड़की पोजेस हुई थी जानकी, उसी लड़की को इस मूवी में मेन लीड रखा गया है, जिसको इस मूवी में भी R Madhavan possess करते हैं। इस मूवी की जो टोटल लेंथ है वो है 2 घंटा 12 मिनट। मूवी की स्टार्टिंग में आपको लगेगा कि मूवी स्टार्ट कब होगी, मतलब थोड़ी सी बोरिंग लगेगी, लेकिन उसके बाद जो मूवी का फर्स्ट हाफ है वो काफ़ी अच्छा, काफ़ी इंटरेस्टिंग, काफ़ी इंगेजिंग है, क्योंकि उसी वाले फर्स्ट हाफ में आपको देखने को मिलेगी R Madhavan की एंट्री, कि कैसे R Madhavan Ajay Devgn की फैमिली में एंट्री लेते हैं और लड़की को पोजेस करते हैं। उसके बाद आपको लगेगा कि इंटरवल नहीं होना चाहिए, मूवी एक फ्लो में चलते रहना चाहिए, लेकिन इंटरवल के बाद जहां आप लोगों की एक्सपेक्टेशंस बड़ी होती है इस मूवी से, आपको लगता है कि कुछ इंटरेस्टिंग अब आएगा, कुछ ऐसा आएगा कि बहुत ज़्यादा आप लोगों को गूज बम्स आएंगे, वहाँ जाकर आपकी थोड़ी सी एक्सपेक्टेशन सेकेंड हाफ में कम हो जाती है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि हॉरर वाले सीन्स नहीं आते, आते हैं, गूज़बम्प्स वाले सीन्स आते हैं, लेकिन उतने अच्छे नहीं आते जितने प्रॉमिसिंग इस मूवी के ट्रेलर में दिखाए गए थे। कहीं ना कहीं मूवी का जो सेकंड हाफ है वो फर्स्ट हाफ से थोड़ा सा लो हम लोगों को लगा। अगर हम टेक्निकली मूवी को देखें तो जो मूवी का स्क्रीन प्ले है वो मुझे कहीं ना कहीं थोड़ा सा लो लगा, क्योंकि जिस तरह की ये मूवी थी, जिस तरह की इस मूवी की डिमांड थी कि इसकी इंटेंसिटी को मेंटेन करके रखना चाहिए था, उस इंटेंसिटी को मेंटेन नहीं किया गया है। कहीं कहीं ये मूवी बहुत ज़्यादा हाइप ले लेती है, वहीं कहीं कहीं ये मूवी बहुत ज़्यादा लो जाके थोड़ी सी बोरिंग साइड पर चली जाती है। लेकिन अगर हम बात करें इस मूवी में R. Madhavan की, जिस तरह से उनको कास्ट किया गया है और फिल्माया गया है वो काफ़ी अच्छा है। R. Madhavan को इस मूवी में एज ए विलन दिखाया गया है और उनको जिस तरह से इस मूवी में यूज़ किया गया है वो काफ़ी अच्छा और काफ़ी इंटरेस्टिंग है। अगर हम इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी की बात करें तो इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी काफ़ी अच्छी है। इस मूवी का बैकग्राउंड म्यूजिक भी बहुत अच्छा है। जो हॉरर वाला इफेक्ट है वो इस मूवी के बैकग्राउंड म्यूजिक से ही आ जाता है। तो अगर हम इस मूवी की ओवरऑल डायरेक्शन देखें तो Vikas Bahl की जो मूवी में डायरेक्शन है वो काफ़ी सही है। इस मूवी का जो क्लाइमेक्स है वो भी काफ़ी अच्छा है। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि वश मूवी से इस मूवी का क्लाइमेक्स थोड़ा डिफरेंट है, उसके अकॉर्डिंग इस मूवी का जो क्लाइमेक्स है वो काफ़ी अच्छा है। मैं स्पॉइलर नहीं दूंगी, लेकिन इस मूवी के जो क्लाइमेक्स में एक छोटा सा ट्विस्ट है वो बहुत इंटरेस्टिंग है, जिसकी वजह से मूवी कहीं ना कहीं आपको बांध के रखेगी। अब अगर हम इस मूवी की कास्टिंग की बात करें तो सबसे पहले बात करते हैं Ajay Devgn की, जिन्होंने इस मूवी में एक फादर का रोल प्ले करा है। कहीं ना कहीं Ajay Devgn को देख के आप लोगों को ऐसा लगेगा कि आप दृश्यम मूवी देख रहे हो। कहीं ना कहीं आपको ऐसा लगेगा कि वो अपने दृश्यम वाले रोल से बाहर ही नहीं आए हैं। जैसे Ajay Devgn ने दृश्यम में एक रोल प्ले करा था एक प्रोटेक्टिव फादर का, एक समझदार इंसान का जो सोच समझ के डिसीजन लिया करता था, अपनी फैमिली को प्रोटेक्ट करके चलता था, वैसा सही सेम रोल उन्होंने इस मूवी में भी प्ले करा है। ऑल्दो वो बहुत अच्छे एक्टर हैं, उन्होंने काफ़ी अच्छी एक्टिंग करी है, लेकिन कहीं ना कहीं उनका जो दृश्यम वाले फादर वाला टच है वो आपको इस मूवी में देखने को मिलेगा। अगर हम बात करें Jyothika की तो वो एक साउथ इंडियन बहुत अच्छी एक्ट्रेस हैं, उन्होंने बहुत अच्छा काम करा है अपनी इस मूवी shaitaan में भी। अब हम बात करते हैं इस मूवी की मेन लीड R. Madhavan और जानकी की। तो इस मूवी में आप लोग R. Madhavan को देखोगे पहली बार as a villain. R Madhavan एक बहुत अच्छे एक्टर हैं और इस मूवी में भी उन्होंने बहुत अच्छा काम करा है, बहुत अच्छा रोल प्ले करा है। जो डिमांड थी इस मूवी में विलन के लिए वो इस चीज़ को R. Madhavan ने पूरी तरीके से निभाया है। जो R. Madhavan की वॉइस है उसमें एक अलग सी हेवीनेस है। R. Madhavan ने अपनी उसी वॉइस को यूज़ करके इस मूवी में जान डाली है। तो जो विलन वाला रोल है R. Madhavan का वो इस मूवी में काफ़ी अच्छा है। अब अगर हम बात करें जानकी की तो जानकी गुजराती एक्ट्रेस हैं, उन्होंने गुजरात की मूवी वश में काम करा था। अब वो पहली बार बॉलीवुड में काम कर रही है और उनके सामने R. Madhavan और Ajay Devgn दोनों ही काफ़ी अच्छे एक्टर्स थे। उनके अपोजिट जानकी ने बहुत अच्छा काम करा है, बहुत अच्छा रोल प्ले करा है। जब आप मूवी को देखोगे और जानकी के रोल्स को देखोगे, जानकी के सीन्स को देखोगे तो आपको कहीं ना कहीं गूज़बम्प्स भी आएंगे। उन्होंने काफ़ी अच्छा काम करा है और उन्होंने अपना रोल बहुत अच्छे से निभाया भी है। अगर कास्टिंग के बेसिस पे हम लोग देखें तो हम लोग कह सकते हैं कि इस मूवी को संभाला है जानकी ने। R. Madhavan को हमने पहले भी देखा है, बॉलीवुड में पहले भी उन्होंने काम किया है, जानकी की ये पहली मूवी जिसको देख के हम लोग कह सकते हैं कि जानकी बहुत अच्छी एक्ट्रेस हैं और उन्होंने इस मूवी को अपने कंधों पर संभाला हुआ है। अगर मूवी की स्कोरिंग की बात करें तो हम इस मूवी को स्कोर करते हैं 3.5 आउट ऑफ 5। मूवी अच्छी है, इंटरेस्टिंग है, आप लोगों को बांध कर रखेगी। जो स्कोर इस मूवी में माइनस हुए हैं वो हुए हैं एक तो अजय देवगन की एक्टिंग की वजह से, उनको देख के कहीं ना कहीं वो दृश्यम वाला फील आ ही रहा था, तो हम कह सकते हैं कि वो अपने दृश्यम वाले रोल से बाहर नहीं आ पाए इस मूवी में। दूसरा जो इस मूवी में स्कोर माइनस हुए हैं वो हुए हैं इस मूवी के लो स्क्रीन प्ले की वजह से। मैंने वश मूवी नहीं देखी, मैंने ये मूवी shaitaan देखी है और इसे देखने के बाद मैं ये कहूँगी कि shaitaan movie बहुत अच्छी है। और दूसरी बात यह है कि इस मूवी में कुछ भी वल्गैरिटी, न्यूडिटी नहीं है। और सबसे बड़ी बात यह है कि आप लोगों को इस मूवी को थिएटर में देखने में ही मज़ा आएगा, क्योंकि जो इस मूवी के VFX हैं वो बहुत अच्छे हैं और वो थिएटर की बड़ी स्क्रीन पर ही देखने में मज़ा आएगा, मोबाइल पे या टीवी पे देखने में मज़ा नहीं आएगा। साथ ही में आर माधवन और जानकी की जो एक्टिंग है वो गूज़बम्प्स देने वाली एक्टिंग है, वो बहुत अच्छी है। तो फिर आप लोग वेट किस चीज़ का कर रहे हैं, जल्दी से जाइए, मूवी के टिकट्स बुक कीजिए और इस हॉरर को एक्सपीरियंस कीजिए।